सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। investmentclasses में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में जिनमें आज के दिन काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ चुका है। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर देखना, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे Wipro लिमिटेड के बारे में। सो Wipro लिमिटेड में आप देख पाएंगे आज के दिन में स्टॉक में हमें एक नॉर्मल एक फ्लैट परफॉर्मेंस देखने को मिला। और अगर पिछले सिक्स मंथ की बात करें तो Wipro जैसे कंपनी आपको बारह तेरह परसेंट के आपको नेगेटिव में रिटर्न बनाते हुए देखने को मिल रहा है। और एक साल की बात करें दोस्तों, इतनी शानदार कंपनी होने के बावजूद भी एक साल वाले को या फिर जिन्होंने एक साल पहले स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया या फिर जो लोग एक, एक साल से स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं Wipro जैसे कंपनी को, एग्जैक्टली आप टॉप से देखोगे तो आपको 45% उनके पोर्टफोलियो में लॉसेस देखने को मिल जाएगा। तो नो डाउट जो भी इनके शेयर होल्डर है, फिर जो भी इन स्टॉक को एक साल के अंदर बाय किया फिर एक साल से स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं, उनके लिए एक बहुत बड़े डिसअपॉइंट वाले पॉइंट है। और इसके पीछे का रीज़न भी काफ़ी सारे हैं। पहले अगर बात करें पूरे IT index में, पूरी इंटर IT sector में हमको गिरावट देखने को मिला। चाहे वो अगर बात करें जो यूएस के हमारे नैस्डैक है, यूएस के जितने भी टेक्नोलॉजी कंपनी है, फिर जितने भी टेक्नोलॉजी इंडेक्स है, चाहे उनकी तरफ से प्रेशराइज हो या फिर हमारे जो इंडियन IT stock है, उनमें भी हमें अच्छे खासे प्रेशर देखने को मिला, जिसमें Wipro लिमिटेड भी आ जाते हैं। साथ साथ Wipro ने quarter four, quarter one, quarter three लगातार तीन क्वार्टर में जो एक नंबर दिखा रहे हैं वो ज़्यादा कमबैक वाले नंबर नहीं, कोई मतलब जो नंबर में एक स्ट्रेंथ होना चाहिए, कंसिस्टेंसी जो होना चाहिए, जाकि स्टॉक में जो कंसिस्टेंसी की तेजी है वो कंटिन्यू रह पाए, ऐसा नंबर वो कुछ टाइम से यानी कि थ्री क्वार्टर से वो ऐसा फंडामेंटली तो शानदार नंबर नहीं दिखा पा रहे, जिस वजह से स्टॉक में हमें गिरावट और भी कंटिन्यू होते देखने को मिल रहा है। तो नो डाउट Wipro कोई ऐसे वैसे कंपनी, बहुत ही कमाल की कंपनी, बहुत ही शानदार कंपनी। सो आज के दिन दो पॉजिटिव न्यूज़ हमें आते हुए देखने को मिला। सो चलते हैं हम उस न्यूज़ के ऊपर। सो पहले न्यूज़ की बात करें तो आप देख पाएंगे Wipro द फर्स्ट ऐसे इंडियन कंपनी है जो कि to set up and European works council. तो नो डाउट ये Wipro के लिए और Wipro के जितने भी शेयर होल्डर के लिए बहुत बड़े प्लेटफॉर्म है अपने बिजनेस को लेकर, साथ साथ अपने बिजनेस को लेकर बहुत ही अच्छे खासा हमें एक्सपेंस करते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि अब कल की जो न्यूज़ है वो भी आप देख पाएंगे। बहुत शानदार हमें ये न्यूज़ देखने को मिला। दुबई में एक हेडक्वार्टर हमें एक एक्सपांस करते हुए देखने को मिल जाता है। तो नो डाउट Wipro को दोस्तों ऐसे वैसे कंपनी नहीं, ये जो फायदा आपको देखने को मिले, ये दो न्यूज़ हो, एक और भी और भी कोई न्यूज़ हो जो कि डेली बेसिस में आते हुए देखने को मिल जाता है, तो ऐसे इस चीज़ का फायदा आपको लॉन्ग टाइम में देखने को जरूर मिल जाएगा। तो अगर आपके पास Wipro जैसे कंपनी है और आपको लॉसेस हो रहा है थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट कुछ भी लॉसेस हो रहा है, तो एटलीस्ट लॉस में बेचने वाली कंपनी तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और नो डाउट आपने एक साल पहले बाय किया तभी आपको डिसअपॉइंट देखने को मिल रहा है। और पाँच पाँच साल वाले की बात करें दोस्तों, उनके पास अभी भी एट्टी परसेंट है। लेकिन हाँ, नो डाउट एक पॉइंट मैं पहले बताना चाहूँगा, Wipro में अगर कोई जाना चाहता है कि फोर्टी फाइव परसेंट के डिस्काउंट में स्टॉक मिल रहा है तो इसमें क्या बाय किया जा सकता है, फ्रेश बाइंग किया, अगर आप जाना चाहते हो जा सकते हो। बहुत ही शानदार स्टॉक है, कोई ऐसे वैसे मतलब कोई खराब स्टॉक तो है नहीं, बहुत ही अच्छे स्टॉक है, फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी, बहुत ही सुंदर कंपनी है। तो आप जाना चाहते हो तो जा सकते हो, लेकिन लेवल भी बहुत ही शानदार है। लेकिन Wipro में इतना कहना चाहूँगा, अगर आप इसमें दस हज़ार बीस हज़ार इन्वेस्टमेंट करोगे तो आप पूरी तरह से पक जाओगे। पक जाओगे मतलब अगर आप पाँच साल की भी डेटा देखोगे तो एटलीस्ट पाँच साल में आपके पैसे डबल हो सकता है, डबल या फिर डेढ़ सौ परसेंट, जो कि अगर आप बीस हज़ार तीस हज़ार इन्वेस्टमेंट करोगे, यानी कि छोटी छोटे मतलब स्मॉल अमाउंट अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो आप बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट, आपको मतलब बहुत ज़्यादा आपको रिटर्न देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर आप बीस हज़ार इन्वेस्टमेंट करोगे पाँच साल बाद अगर आपको तीस चालीस हज़ार भी बन जाता है या फिर पचास हज़ार भी बन जाता है तो आपको ज़्यादा ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि Wipro जो है दोस्तों एक स्लो चलने वाले कंपनी है, जो कि आप देख भी पा रहे होंगे पाँच पाँच साल में आपको एट्टी एट्टी परसेंट रिटर्न बनाते हुए देखने को मिल रहा है। और अगर आप इसके लॉन्ग टाइम ग्राफ भी देखोगे, जब से लिस्टिंग हुई नाइनटीन नाइनटी नाइन से, तब से दोस्तों सिर्फ और सिर्फ दो हज़ार सात सौ साठ परसेंट रिटर्न बना के दिया, यानी कि रिटर्न देखोगे तो बहुत ही कम देखने को मिलेगा परसेंटेज, लेकिन नो डाउट इनकी जो इन्होंने जो बोनस दिया है तेरह बार से ज़्यादा बोनस देते हुए देखने को मिला। तो नो डाउट जिनके पास भी ये स्टॉक है और काफ़ी लॉन्ग टाइम से स्टॉक को होल्ड करे, उनके मतलब सौ शेयर भी अब लाख, एक एक लाख शेयर बन चुका है। तो इसी वजह से उनकी जो क्वांटिटी है और उनके जो इन्वेस्टमेंट है वो कई गुना, मतलब जिन्होंने कहते हैं ना, जिन्होंने यहाँ पे दस हज़ार बीस हज़ार भी इन्वेस्टमेंट किया होगा आज से कुछ साल पहले, उनको भी जो वो इन्वेस्टमेंट है वो करोड़ों की इन्वेस्टमेंट बन चुका है। तो यही पॉइंट है, Wipro बोनस बहुत बार देता है, लेकिन बोनस के चलते किसी भी स्टॉक पे जाना नहीं होता है। बोनस दोस्तों मैनेजमेंट के हाथ में होता है। लेकिन इतना कहना चाहूँगा Wipro कोई खराब कंपनी नहीं है। आप चाहो तो अगर आपको ऐसा लगता है ऐसे स्टॉक ऐसे कि आप इसमें हैवी इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हो कि आने वाले टाइम में पाँच साल में भी आपके पैसा अगर डबल हो जाता है तो बहुत है, क्योंकि जो रिस्क है आपके वो आपके कैपिटल को बहुत ही लो रखते हैं, मतलब जो रिस्क है बहुत ही लो रहेगा। Wipro है आपके पास, आप ज़रूर कंटिन्यू कर सकते हो और नो डाउट जो डेटा है वो बहुत ही पॉजिटिव है, तो आने वाले टाइम में इसको बहुत ज़्यादा फायदा होता देखने को आपको ज़रूर मिल जाएगा। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा so mtar technology. So mtar technology की बात करें आज के दिन हमें थोड़ा बहुत एक मतलब नॉर्मल है फ्लैट परफॉर्मेंस देखने को मिला। और पिछले एक मंथ की बात करें दोस्तों, जब से इसकी क्यू टू के नंबर है, हमें नंबर के कोई ज़्यादा पॉजिटिव रिएक्शन देखने को नहीं मिला, क्योंकि जो नंबर है बाकी काम कमाल के नंबर थे। अब तक मैं जिस नंबर मतलब जिस नंबर के लिए मैं वेट कर रहा था कि एटलीस्ट mtar Technology को ऐसे नंबर दिखाना चाहिए, वाकई उसने फाइव स्टार टेन स्टार गजब के नंबर देखा है। उसके बाद भी स्टॉक में कोई भी हमें पॉजिटिव मोमेंटम देखने को नहीं मिल रहा है, बल्कि अब थोड़ा बहुत हमें एक गिरावट ही देखने को मिल रहा है नंबर आने के बावजूद भी। और पिछले सिक्स मंथ की बात करें, यहाँ पे आप देख पा रहे हो बारह सौ पंद्रह सौ के आसपास ये स्टॉक गए थे। तब मैंने आपको पहले ही बता दिया स्टॉक दोस्तों एक स्मॉल कैप कंपनी है, तो नो डाउट अपने टॉप लेवल से थर्टी फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी परसेंट भी करेक्शन हो सकता था और यहाँ पे फिफ्टी टू परसेंट करेक्शन होता अपने टॉप लेवल से। तब भी मैंने आपको सेम चीज़ें कहा था। देखो आपको बाय करना है, फ्रेश बाइंग करना है, एवरेज करना है, वो आपके ऊपर है। लेकिन जिनको लॉस हो रहा है, जिन्होंने दो हज़ार रुपये बाय किया, उनको इस गिरावट के चलते आपको फ्रेश मतलब लॉस में तो गलती से भी नहीं बेचना है। कोई वाहियात कोई कंपनी नहीं है और साथ से कोई ऐसे लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है, एक प्रॉफिटेबल कंपनी है। बस इतना ही पॉइंट है कि कंपनी के जो क्यू टू क्यू वन के नंबर आए थे वो इतने खास नहीं थे और कंपनी एक स्मॉल कैप और एक न्यू कंपनी है, तो उसमें ज़्यादा गिरावट जब बाजार में करेक्शन होता है तो ऐसे स्टॉक में गिरावट आपको ज़्यादा देखने को मिल जाता है, तो आपको इससे आपको पैनिक तो बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। फिर आपने देखा होगा क्यू वन के जो नंबर है मुझे इतने खास नहीं लगे, लेकिन बाजार को बहुत ही शानदार लगे और एक कमबैक देखने को मिला। उसके बाद एक साइड बेस हमें पैटर्न देखने को मिल रहा है। और अगर मैक्सिमम ग्राफ की बात करें तो मैक्सिमम ग्राफ देख पाएंगे सिर्फ एक से डेढ़ साल हुए दोस्तों, एक से डेढ़ साल में बाजार में अगर ज़्यादा रिटर्न आपको देखने को नहीं मिलेगा, वो भी ऐसे छोटी और एक न्यू कंपनी में, फिर भी 50% आपको रिटर्न देते हुए देखने को मिला, जो कि एक चाहते से आप पॉजिटिव भी कंसिडर कर सकते हो। जिन्होंने भी टॉप पे बाय किया एग्जैक्टली टॉप पे जो 2560 के टॉप बनाए, उनको भी अभी मैं इतना ही कहना चाहूँगा, जब Q1 के नंबर ओके ओके है तब भी मैंने आपको अप्रिशिएट किया था, बिंदास होल्ड करो। अब Q2 के नंबर तो 5 स्टार ही दिखाए, तो बेझिझक स्टॉक को कंटिन्यू करना लॉन्ग टाइम में दोस्तों। जो पहले के पी आर टेक्नोलॉजी, एफ इंडिया जैसे कंपनी 3 से 4 साल हुए उन्होंने 5-5 6-6 गुना पैसे बना के दे चुका है, वो एक दो दिन में नहीं भागा, वो भी एक एक साल कुछ भी रिटर्न नहीं दिया। तो ये भी ऐसा ही है, जिस टाइम स्टॉक रफ्तार पकड़ेगा आप देखते रह जाओगे, तो उससे बेटर है अगर आपके पास है तो होल्ड करके बैठिए, जिस टाइम स्टॉक भागेगा उस रैली को आप एंजॉय जरूर कर सकते हो। सो आज के दिन इसमें एक छोटा सा मैं पॉजिटिव अपडेट आते हुए देखने को मिल रहा है। सो अपडेट आप देखो, 2 ऐसे रिपोर्ट है और एक ऐसे एनालिस्ट है जो इसको बाइंग की रेटिंग दिया जा रहा है और टारगेट है दोस्तों इस लेवल से, जो लेवल मैंने अभी आपको दिखाया 1770 के आसपास, यानी कि टॉप से आप देखोगे इस करंट लेवल से तो आपको बहुत ही ऊपर के लेवल देखने को मिलना, मतलब मिल रहा है आपको। तो क्या इस न्यूज़ के चलते, इस रिपोर्ट के चलते, इस टारगेट के चलते mtar टेक्नोलॉजी को बाय करके मतलब बाय किया जा सकता है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्या ये कंपनी आपको अच्छे लगता है? क्या कंपनी के बिजनेस अच्छे लगते हैं? क्या आपको लगता है कि आने वाले टाइम में डिफेंस सेक्टर या फिर ये कंपनी आने वाले टाइम में अच्छे कर सकता है, या फिर इस बार के जो Q2 के नंबर है क्या वो Q2 के नंबर आपको अच्छे लगते हैं? तब चाहते हैं एक छोटा सा इंस्टॉलमेंट, क्योंकि टॉप से स्टॉक 40% करेक्शन है अभी भी टॉप से, एग्जैक्टली टॉप से, तो आप चाहो तो 40% के डिस्काउंट में एक छोटा सा इंस्टॉलमेंट, क्योंकि स्मॉल कैप कंपनी और एक न्यू कंपनी, छोटा सा इंस्टॉलमेंट लगा के आप चल सकते हो। जिस टाइम स्टॉक भागेगा आपको गजब के प्रॉफिट बनते हुए देखने को जरूर मिल जाएगा। और आपके पास है दोस्तों कमाल की कंपनी, आने वाले टाइम में ये कंपनी बहुत बड़ी बन सकती है, बहुत बड़ी, और आपके जो इन्वेस्टमेंट है 10,000 20,000 जो भी इन्वेस्टमेंट है उसको कहीं गुना मल्टीप्लाई ये जरूर कर सकते हैं। इतने तो पोटेंशियल इस कंपनी में जरूर देखने को मिल जाता है। देन नेक्स्ट स्टॉक है हमारा so Deepak nitrite chemical. So Deepak nitrite chemical में आप देख पाएंगे आज के दिन इसमें भी लगभग 2% का हमें नेगेटिव देखने को मिल रहा है। और पिछले 5 दिन की बात करें, जब भी स्टॉक 2200 2300 तक जाता है तब भी स्टॉक में वो सस्टेन नहीं कर पाता, दोबारा स्टॉक में हमें एक प्रॉफिट बुकिंग होते हुए देखने को मिल जाता है। स्टॉक दोबारा से हमें 2000 के लेवल पे आते हुए देखने को मिल जाता है। अगर आप एक साल की डेटा देखोगे तो आपको बहुत ही एक कंसोलिडेटेड पैटर्न देखने को मिलेगा। तो आप चाहो तो 21 को, जो 2100 के लेवल है इस पर सपोर्ट बना के आप स्टॉक को फ्रेश बाय करके चल सकते हो। इस चीज़ को बेटर वे में समझने के लिए हम चलते कंपनी का टेक्निकल वाइज ग्राफ के ऊपर। सो हम आ चुके हैं इसके टेक्निकल वाइज ग्राफ के ऊपर। सो आप पैटर्न देख पा रहे होंगे जो 2000 के लेवल है बहुत बार इसने सपोर्ट लिया और बहुत अच्छे खासे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो आप चाहो तो इस करंट लेवल पे 2100 पे भी एक स्टॉल में लगा के चल सकते हो, क्योंकि टॉप से स्टॉक अच्छे खासे करेक्शन भी है। थोड़ा सा और नीचे आ जाए तो और एक स्टॉल में लगा देना, थोड़ा सा और नीचे तो और एक स्टॉल में एक बार में लमसम अमाउंट आप गलती से भी बाय मत करना। जिनके भी टॉप पे बाएंगे तो फंडामेंटल इतने स्ट्रॉन्ग कंपनी ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है, क्लाइंट बेस इतने स्ट्रॉन्ग है कि आने वाले टाइम में कंपनी आपको कम बैक करते हुए देखने को जरूर मिल जाएगा। देन नेक्स्ट स्टॉक है हमारा विष्णु केमिकल। सो विष्णु केमिकल की अगर बात करें, आप इसके लॉन्ग टाइम ग्राफ भी देख पा रहे हैं, कोई खराब कंपनी नहीं है, केमिकल कंपनी और प्रॉफिटेबल कंपनी, अच्छी कंपनी, लेकिन स्मॉल कैप कंपनी तो थोड़ा रिस्की है। तो हमें एक अपडेट आते हुए देखने को मिला जो कि एक के बदले पास है। किसी भी और प्रोडक्शन के चलते किसी भी स्टॉक पर जाना नहीं होता है, कंपनी के बारे में फुल डिटेल में स्टडी करना, उसके बाद अगर कंपनी अच्छे लगते हैं तब छोटे से स्टॉल में लगा के आप शुरुआत कर सकते हो। सो वीडियो इतने कोई डाउट है कम से कम पूछ सकते हो। मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।